बिजेपी विधायक और पुलिस अधिकारियों में भूई हाथा पाई बिजेपी विधायक ने पुलिस अधिकारियों पर लगाया मारपीट का आरोप पुलिस अधिकारियों पर पुलिस अधिकारियों ने उनके साथ मारपीट की है मामला अलिगण का है जहां बिजेपी विधायक राजकुमार सहयोगी ने पुलिस अधिकारियों पर मारपीट का आरोप लगाया है जैसे ही विधायक की थाने में पीटनी की खबर फैली सैकड़ों भाजपा कारकरता घटना का विरोध करने थाने पर जमा हो गए इकलास बिधान सभा सीट से भाजपा विधायक सहयोगी सत्ताधारी दल से संबन्द में एक बेगति के खिलाफ दायर मामले के सिलसिले में गौंड़ा थाने गये थे विधायक राजकुमार सहीयोगी ने जो गुंडा थाना अध्यक्ष सहित पुलिस अधिकारियों पर मारपीट का आरोप लगाया है। विधायक सहीयोगी ने क्या कुछ कहा है मारपीट का आरोप लगाते हुए सुनिये। वहें पुलिस के साथ भी मारपीट का आरोप विधायक राजकुमार सहीयोगी पर भी लग रहा है। सतीष्ट गौतम भी मौके पर पहुँच गए और सामसर सतीष्ट गौतम ने क्या कुछ कहा है सुनिये। महाल तनाव पूर बना हुआ है वही सीयम योगी ने भी ट्विट करके आईजी अलीगर को इस संबंध में आख्या कराने का निर्देश दिया है। वही संबंधित थाना अध्यच को निलंबित कर दिया गया है एस पी ग्रामीड का अस्थांत्रन किया जा रहा है। अतुल शर्मा एस पी ग्रामीड ने क्या कहा है सुनिये। पुलिस के बीच हुई मारपीट की खबर से माहौल तनावपूर बना हुआ है। कई थानों की पुलिस और पीएसी भी तैयनात कर दी गई है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं। प्रहाटागी।